शादी शुदा जिंदिगी से तंग आकर महिला से संबंद बनाने लगी थी सिंगर किताब में किया खुलासा दुनिया भर में अपने बेहतरीन गानों से दर्शकों के दिलों में खास जगह बनाने वाली लंदन की सिंगर और टीवी एंकर लिली एलेन ने अपनी नीजी जिन्दगी को लेकर बड़ा खुलासा किया है इस बात का खुलासा उन्होंने हाल ही में रिलीट हुई अपनी किताब और सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरिय किया है लिली एलेन की यह बात जानने के बाद उनके फैंस भी हैरान है अंग्रेजी वेबसाइट डेली मेल की खबर के अनुसार लिली एलेन ने हाल ही में रिलीट हुई अपनी किताब मायथोट्स एक्जाक्ली में खुलासा किया है कि जब वे अपने वैवाहिक जीवन से परेशान और अकेली हो गई थी तो उन्होंने माहिला एसकोट्स के साथ संबंद बनाये थे इस बात पर वाहिए भी कहती है कि अगर इसके लिए वे खुद पर गर्वन नहीं करती है तो वे शर्मिंदगी भी मेहसूस नहीं करती है इस बात को लिली एलेन ने अपने अफिशल इंस्टाग्राम पर फोटो शेर कर विस्तार में बताया है उन्होंने पोस्ट में लिखा जैसा कि मैंने अपनी किताब मायथोट्स एग्जाक्ली में अपनी जिंदगी के उन बुरे दिनों को बताया है कि साल 2014 में अपनी शीजस आलबम के प्रमोशन टूर के दौरान मैंने कई महलाई स्कॉट्स के साथ संबंद बनाए क्यूंकि मैं बहुत परेशान औरा केला महसूस कर रही थी लिली एलेन आगे कहती है इस तरह संबंद बनाने पर अगर मुझे गर्व नहीं है तो मैं शर्मिंदा भी नहीं हूँ यह पहला मके नहीं है जब लिली एलेन ने खुद को लेकर इस तरह के बयान दिये हैं इससे पहले भी वेह अपने परिवार और पत्ती सैम कपूर को लेकर भी बयान दे चुकी हैं बीते दिनों उन्होंने एक टीवी इंटर्व्यू के दौरान कहा था कि वेह नक तो अच्छी पत्नी बन सकी और नहीं मा इंटर्व्यू के दौरान लिली एलेन ने कहा मैंने हमेशा पतिक को धोका दियाग और तलब है कि लिली एलेन ने साल 2016 में बृटेन के बिजनेस मैन सैम कपूर से तलाक ले लिया है लिली एलेन की लोकप्रियता की बात करें तो ब्रिटिशर सिंगर लिली एलेन के गानों के दीवाने लाकों दर्शक है वह सॉंग राइटर के अलावा लंदन की जानी मनी टीवी इंकर भी है इंस्टाग्राम पर लिली एलेन को पॉलो करने वालों की संख्या 8,78,000 के करीब है उन्होंने नौट एर, एर बेलून और लॉस्ट मे माइंड जैसे सुपर हिट गाने गाए है